इस साल के टिशा जिसके बतानी क्या क्या सपने थे भी ये फाइनल एर में थी और एक डॉक्टर के पास महज खासी होती है दवाई लेने के लिए जाती है वहाँ पर कुछ ऐसा गलत इंजेक्शन लगाया जाता है जिसके बाद विदन फाइव मिनिट्स जो है टिशा की माफ क करने की कोशिश करेंगे मेरी आप सभी लोगों से अपील इस वीडियो को देखने वाले इसे जितना जाद उसके शेयर जरूर कर दे लाइव तस्वीरे आप देख रही है करनाल से उनके जो पिता है वाटीशा के वह भी हमारे साथ है पर उनसे बात चीट कर लेते हैं सर क्य का यह मामला है कैसे हुआ है नोर्मल खांसी थी और जोला चाप डोक्टर के पास घ्यान त्रावडी से जो दुपान करकी है और उससे दुआई लेने का उसने इंजेक्शन लगाया दो मिनिट में उसने आखी पलड़ ती और उसकी देख हो उसको किसे ने बोला इंजेक्श पार बोर्ड तो अत्रेजा क्लीनिक लिखा हुआ है बट वो बैठता जोला चाप ग्यान डक्टर है ग्यान बैठता है वह आप क्या लगते हैं जिनकी डेट हुई है मेरे मामा जी की बेटी है चोटे वाली दीदी 21 साल के थे उनका नाम टीशा है टीशा बत्रा और वो उनक अच्छली इसी यर के अंदर 2022 10th 10th death हो चुकी है by the way in cases में very poor our families no discusses media इसके अंदर पुलीस प्रशाशन यह लिखता है डॉक्तर यह दिखिए जिए डॉक्टर ग्यांचन वाइद इस यह प्रूव माई डिग्री उसको मुझे डिग्री चाहिए भी इस ब्राक्टर की डिग्री है मैं भी पड़ा लिखा हूं मुझे आप सेंटीस पर बठा इंजेक्शन लगाया तुरांट इंजेक्शन लगाया किसने दो अरे उसने बोला चुला आपने डाक्टर ने इंजेक्शन लगा लगा दिया फिर अब कंप्लेंट कर दी गई है मैं सिर्फ प्रशाशन से एक चीज पूछना चाहता हूं कोई यह कोई गुना करता है कोई च करते कि आप यह फाइनल यूर की स्टूडेंट थी त्रावड़ी से रहते हैं और हमारे साथ तो क्या लगते इंजेक्शन की वज़ए से इन्जेक्शन रेपोर्ट तो नहीं आई है न हम जैसे ही इंजेक्शन होस्पिटल में गये मैडिसन के लिए उन्होंने मैडिसन की ब चाहिए और मुझे कंपोर्टर के लिए भी चाहिए आठ हजार की सेलरी पे आप इंजेक्शन लगवाओगे इतने बड़े-बड़े फिलाल मौके पर पहुची हुई है डेट बोटी का फिलाल पोस्मोटम हो रहा है और पोस्मोटम रिपोर्ट आने के बाद ही पूरे तरीके से समझ में आएगा कि आखिरकार टिशा की डेथ हुई तो हुई क्यों कि बताया जा रहा है कि इंजेक्शन लगने के महज 2-5 मिनिट कि अंदर टिशा की डेथ हो गई जिसकी उम्र महज 20 साल बताई जा रही है बीए फाइनल एयर की छात्रा जो की खासी होने पर बास के ही अट्रेजा क्लिनक पर दवाई लेने गई थी दिखाने गई थी लेकिन वहाँ पर डॉक्टर मौजूद नहीं था किसी और द्वारा इंजेक्शन लगाया जाता है और इंजेक्शन लगने के तुरंट बात बताया जा रहा है टिशा की डेथ हो जाती है जिसके बाद परिवार के लोग फिलहाल यहाँ पर पहुंचे हुए हैं और इलजाम लगाते जरूर नजर आ रहे हैं कि डॉक्टर की गल्ती की वज़ह स जो है कही न कहीं टिशा ने अपनी जानगवादी फिलाल पोस्त मोटम जो है बॉडी का वो किया जा रहा है मेरी आप सभी लोगों से पीर इस वीडियो को दिखने वाले से जितना साथ उसके शेयर जरूर करें और साथ ही साथ में टिशा के लिए कमेंट सेक्शन में ओम शानत जह हु लिगा झेवा हुआ को इस